दशमलव का प्रयोग।
आज मुझे पापा ने जेब खर्च में दस रुपये दिए हैं। चलकर खाने के लिए कुछ ले आता हूँ। हरीश अंकल, मुझे वो टॉफियाँ चाहिए।
ले लो बेटा, ये लो।
कितने पैसे हुए?
बेटा पाँच पॉइंट पचास।
समझा नहीं अंकल।
मतलब पाँच रुपए तथा पचास पैसे दे दो।
इसने मुझे कहीं ठग तो नहीं लिया। चलकर पापा से पूछता हूँ। पापा, मैंने दुकानदार से कुछ टॉफियाँ मांगी और उसने मुझसे पाँच दशमलव पाँच शून्य रुपये ले लिए।
तो क्या हुआ?
मैं कुछ समझ नहीं पाया कि उसने पाँच और पचास के बीच में दशमलव क्यों लगाया।
मैं समझाता हूँ। उसने पाँच दशमलव पचास इसलिए कहा क्योंकि एक रुपए से कम मूल्य के सिक्कों या पैसों को हम दशमलव या पॉइंट में लिखते हैं। पचास पैसे की कीमत एक रुपए से कम है, इसलिए इसे दशमलव पचास में लिखा जाएगा।
अच्छा, मतलब पाँच रुपया और एक अठन्नी।
हाँ, देखो, एक पैसा एक रुपए का सौवां भाग है, तो इसे सैकड़े में शून्य दशमलव शून्य एक लिखते हैं। उसी प्रकार दस पैसा एक रुपए का दसवां भाग है, इसलिए इसे शून्य दशमलव एक शून्य लिखते हैं। उसी प्रकार पचास पैसे को शून्य दशमलव पाँच शून्य लिखते हैं।
समझ गया। पापा, हम दशमलव का और कहाँ-कहाँ प्रयोग कर सकते हैं?
दशमलव का प्रयोग हम लंबाई, भार, धारिता आदि के लिए भी प्रयोग कर सकते हैं।
वो कैसे?
देखो, जैसे 10 मिलीमीटर एक सेंटीमीटर के बराबर होता है, तो एक मिलीमीटर एक भागे दस सेंटीमीटर यानी शून्य दशमलव एक सेंटीमीटर होगा। अगर हमें सात सेंटीमीटर आठ मिलीमीटर लिखना हो तो सात और आठ के बीच में एक बिंदु लगा देंगे तो हो जाएगा सात दशमलव आठ सेंटीमीटर।
ओह,
उसी प्रकार यदि कहीं पर छह दशमलव शून्य शून्य आठ किलोमीटर लिखा हो तो इसका मतलब होगा छह किलोमीटर और आठ मीटर।
तो इसको आपने किस विधि से निकाला?
मीटर को किलोमीटर में बदलने के लिए मीटर में एक हजार से भाग दे दिया जाता है। इस प्रकार शून्य दशमलव शून्य शून्य आठ किलोमीटर हो जाएगा।
और धारिता में?
अगर हमें चार लीटर पाँच सौ पंद्रह मिलीलीटर को दशमलव में लिखना हो तो हम इसे चार दशमलव पाँच एक पाँच लीटर लिख सकते हैं।
नियम सब में समान ही होता है।
ओह, अब तो मैं दशमलव का प्रयोग अच्छी तरह कर सकता हूँ।